Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे फलों के बारे में जो हार्ट के मरीजों के, दिल के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। यदि हम बात करें दिल के मरीजों को फ्रूट सिलेक्शन के वक्त क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, तो उनको ऐसे फ्रूट्स का ध्यान रखना चाहिए जिसके अंदर फाइबर हो, मतलब रेशा हो, साथ में विटामिन सी हो, मतलब खट्टे हो, फैट का लेवल मतलब उसके अंदर ऑयल वगैरह कम हो, साथ साथ ही उसके अंदर फोलिक एसिड होना चाहिए जो नई सेल्स के डेवलपमेंट में मदद करें, साथ में पोटेशियम जो हार्ट के लिए फ़ायदेमंद होता है, उसके अलावा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। तो ये सारी चीज़ें फलों में होना चाहिए फल सेलेक्ट करने के वक्त। तो वो कौन से फल ऐसे हैं? पहले आता है मौसमी, जिसको स्वीट लेमन के नाम से जानते हैं। इसके अंदर क्या होता है? विटामिन सी भी होता है, फाइबर भी होता है, फैट का लेवल भी कम होता है, तो हार्ट के मरीजों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आप एक दिन में एक से दो मौसमी आराम से खा सकते हैं। आप चाहें तो दो से तीन मौसमी का जूस भी पी सकते हैं। उसके अलावा नाशपाती, नाशपाती के अंदर क्या होता है? फाइबर होता है, पोटेशियम होता है, विटामिन सी होता है, तमाम चीज़ें होती हैं जो हार्ट के पेशेंट को ज़रूरत होती हैं। आप एक दिन में एक से दो नाशपाती भी खा सकते हैं। उसके अलावा बेर या बेरी, इसके अंदर भी तमाम चीज़ें होती हैं। उसके अलावा रसभरी, रसभरी के अंदर भी क्या होता है? सेम चीज़ें होती हैं, vitamin C, fibre, low fat, तो हार्ट के मरीजों के लिए यह भी फ़ायदेमंद होता है। उसके अलावा खुबानी या एप्रिकॉट, एप्रिकॉट के अंदर भी क्या होता है? विटामिन सी, फाइबर, तमाम चीज़ें होती हैं। आप दिन में दो से तीन एप्रिकॉट भी खा सकते हैं। उसके अलावा आलू बुखारा, आलू बुखारे में भी सेम चीज़ें होती हैं। इसको भी आप दिन में डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम खा सकते हैं, मतलब आप तीन से चार तक आलू बुखारे भी खा सकते हैं। उसके अलावा अंगूर है, अंगूर के अंदर भी vitamin C, fibre, potassium, low fat तमाम चीज़ें होती हैं, तो आप दिन में पंद्रह से बीस तक अंगूर भी खा सकते हैं। उसके अलावा केला भी आप खा सकते हैं दिन में एक से दो। उसके अलावा आप सेब दिन में एक खा सकते हैं। इसके अंदर तमाम चीज़ें होती हैं जो फ़ायदेमंद होती हैं हार्ट के लिए। उसके अलावा आप चाहें तो कीवी भी खा सकते हैं। कीवी में भी क्या होता है? विटामिन सी, फाइबर, पोटेशियम, तमाम मिनरल्स वगैरह होते हैं, साथ में एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं। तो आप दिन में दो से तीन तक कीवी भी खा सकते हैं। उसके अलावा आप एक गिलास अनार का जूस भी पी सकते हैं। अनार के अंदर भी तमाम चीज़ें होती हैं। तो उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें। क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। With this thank you very much for watching healths rainbow.